Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan Classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को यूपी pgt Art 2005 का question paper सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, मैरिज ऑफ वर्जिन चित्रण किसके द्वारा चित्रित है? फर्स्ट ऑप्शन है Leonardo da Vinci, second option है टर्नर, थर्ड ऑप्शन है ड्यूरर, फोर्थ ऑप्शन है राफेल। मैरिज ऑफ वर्जिन का चित्रण राफेल ने किया था, ठीक है। राफेल सेंजियो का टाइम पीरियड चौदह सौ तिरासी से पंद्रह सौ बीस ईस्वी है। ये फ्लोरेंस के हाई रिनेसा के कलाकार थे। मैरिज ऑफ वर्जिन चित्र पंद्रह सौ चार ईस्वी में निर्मित किया गया, ठीक है। और इस चित्र की पृष्ठभूमि में बनी इमारत पर हस्ताक्षर व तिथि अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्र मोनालिसा किस देश के कलाकार की कृति है? फर्स्ट ऑप्शन है अमेरिका, सेकेंड ऑप्शन है स्पेन, थर्ड ऑप्शन है इटली, फोर्थ ऑप्शन है इंग्लैंड। मोनालिसा इटली के कलाकार लियोनार्डो दा विंची की कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप की कला में किस कलाकार को डिवाइन पेंटर कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है माइकल एंजेलो, सेकेंड ऑप्शन है जॉर्जियन, थर्ड ऑप्शन है Leonardo da Vinci, fourth option है राफेल। डिवाइन पेंटर या दैवीय कलाकार राफेल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छंदतावाद का वह कौन सा चित्रकार था जो चित्रण के लिए घर में लाशें रखता था? फर्स्ट ऑप्शन है देलाक्रा, सेकेंड ऑप्शन है इंजर्स, थर्ड ऑप्शन है जेरिकॉल्ड, फोर्थ ऑप्शन है माने। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जेरिकॉल्ड, ठीक है। थियोडोर जेरिकॉल्ड का टाइम पीरियड सत्रह सौ इक्यानवे से अठारह सौ चौबीस ईस्वी है। फ्रेंच रोमांसवाद या स्वच्छंदतावाद का आरंभकर्ता किसको माना जाता है? थियोडोर जेरिकॉल्ड को माना जाता है, ठीक है। और स्वच्छंदतावाद का प्रथम प्रणेता चित्र मेदुसा का बेड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्टिकल मिक्सचर किस आंदोलन से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है प्रभाववाद, सेकेंड ऑप्शन है यथार्थवाद, थर्ड ऑप्शन है बिंदुवाद, फोर्थ ऑप्शन है प्रतीकवाद। ऑप्टिकल मिक्सचर बिंदुवाद आंदोलन से संबंधित है। इसे बिंदुवाद या नवप्रभाववाद आदि नामों से जाना जाता है। देखिए, नवप्रभाववाद का टाइम पीरियड अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ तीन ईस्वी है और ये नवप्रभाववाद फ्रांस की कला है, ठीक है। नवप्रभाववाद के अन्य नाम भी हैं, जैसे इनके बहुत सारे नाम है, जैसे ऑप्टिकल मिक्सचर पूछ लिया किस आंदोलन से संबंधित है तो बिंदुवाद से संबंधित है। तो इसी तरह इसके अन्य नाम भी है, बिंदुवाद, विभक्तिवाद, डिविजनिज्म, प्रकाशवाद, expression of colour, chromoluminarism, optical mixture. ठीक है, ये इसके जो नाम है ये सारे नाम आपको याद होने चाहिए। कोई भी नाम पूछकर इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नान मग्न युवतियों के चित्रकार कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है सेजा, सेकेंड ऑप्शन है मोने, थर्ड ऑप्शन है कोरबे, फोर्थ ऑप्शन है मिले। स्नान मग्न युवतियों के चित्रकार हैं सेजा। ठीक है, पॉल सेजा का जन्म अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में फ्रांस के एजा प्रोविंस में हुआ था। पॉल सेजा को घनवाद का पितामह, आधुनिक कला का पितामह और उत्तर प्रभाववाद का पिता, पितामह या जनक माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्ज ब्रॉक किस कला आंदोलन से संबंधित थे? फर्स्ट ऑप्शन है नव प्रभाववाद, सेकेंड ऑप्शन है अति यथार्थवाद, थर्ड ऑप्शन है भविष्यवाद, फोर्थ ऑप्शन है घनवाद। जॉर्ज ब्राक घनवाद कला आंदोलन से संबंधित थे। घनवाद का टाइम पीरियड 1907 से 1925 ईस्वी है। ठीक है, और ये कला पेरिस फ्रांस में प्रारंभ हुई। घनवाद को पिकासो व ब्राक ने मिलकर विकसित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अति यथार्थवाद के किस चित्रकार ने फ्रॉइड के अध्ययन से ही स्वप्न की कल्पना तरंगों के कलात्मक महत्व को पहचाना? फर्स्ट ऑप्शन है मोने, सेकेंड ऑप्शन है पिकासो, थर्ड ऑप्शन है मातिस, फोर्थ ऑप्शन है सल्वाडोर डाली। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा सल्वाडोर डाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्रकार राजा रवि वर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, सेकेंड ऑप्शन है केरल, थर्ड थर्ड ऑप्शन है कर्नाटक, फोर्थ ऑप्शन है पश्चिम बंगाल। राजा रवि वर्मा का जन्म केरल के किलिमनूर में 29 अप्रैल 1848 ईस्वी में हुआ था। राजा रवि वर्मा को भारतीय चित्रकला के इतिहास का पितामह भी माना जाता है। इन्हें भारतीय कैलेंडर कला का पिता भी माना जाता है और भारत में तेल रंगों का की शुरुआत राजा रवि वर्मा ने ही की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल शैली के शीर्षस्थ कलाकार हैं। फर्स्ट ऑप्शन है यामिनी राय, सेकेंड ऑप्शन है अमृता शेरगिल, थर्ड ऑप्शन है अवनींद्र नाथ ठाकुर, फोर्थ ऑप्शन है एन एस बेंद्रे।
बंगाल शैली के शीर्षस्थ कलाकार हैं अवनींद्र नाथ ठाकुर। अवनींद्र नाथ ठाकुर का जन्म 7 अगस्त 1871 ईस्वी में पश्चिम बंगाल जोड़ासांको नामक ग्राम में किस दिन हुआ था? जन्माष्टमी के दिन हुआ था। ठीक है, इन्हें भारत में वॉश पद्धति का जनक, बंगाल शैली का प्रवर्तक, पुनर्जागरण शैली का जनक, शिल्प गुरु, कला गुरु आदि नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षितेंद्र नाथ मजूमदार नामक प्रसिद्ध चित्रकार के कला गुरु कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है रविन्द्रनाथ ठाकुर, सेकेंड ऑप्शन है ईवी हेवेल, थर्ड ऑप्शन है अवनींद्र नाथ ठाकुर, फोर्थ ऑप्शन है जगदीश बसु। तो ये सभी जानते होंगे कि क्षितेंद्र नाथ मजूमदार के कला गुरु अवनींद्र नाथ ठाकुर थे। क्षितेंद्र नाथ मजूमदार का जो टाइम पीरियड रहा है वो अठारह सौ इक्यानवे से 1975 ईस्वी रहा है। इनका जन्म पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद के निमतीता नामक स्थान पर हुआ था और इन्हें वैष्णव चित्रकार भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता आर्ट विद्यालय के प्राचार्य थे। फर्स्ट ऑप्शन है ईवी हेवेल, सेकेंड ऑप्शन है नंदलाल बोस, थर्ड ऑप्शन है के एन मजुमदार, फोर्थ ऑप्शन है असित कुमार हलदार। कलकत्ता आर्ट विद्यालय के प्राचार्य ईवी हेवेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बीसवीं शताब्दी का महान चित्रकार था? फर्स्ट ऑप्शन है रेनॉयर, सेकेंड ऑप्शन है पिकासो, थर्ड ऑप्शन है मीरो, फोर्थ ऑप्शन है कांस्टेबल। बीसवीं शताब्दी का महान चित्रकार था पिकासो। पिकासो को घनवाद का पिता या फादर ऑफ क्यूबिज्म भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन के कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है छः, सेकेंड ऑप्शन है पाँच, थर्ड ऑप्शन है तीन, फोर्थ ऑप्शन है चार। तो घनवाद के तीन पक्ष दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बसावन चित्रकार थे। फर्स्ट ऑप्शन है मुगल कला के, सेकेंड ऑप्शन है राजपूत काल के, थर्ड ऑप्शन है आधुनिक काल के, फोर्थ ऑप्शन है मध्यकाल के। तो बसावन मुगल काल के चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का आर्ट स्टूडियो स्थित था। फर्स्ट ऑप्शन है दिल्ली में, सेकेंड ऑप्शन है फतेहपुर सीकरी में, थर्ड ऑप्शन है जयपुर में, फोर्थ ऑप्शन है आगरा में। अकबर का आर्ट स्टूडियो फतेहपुर सीकरी में स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाज नामक चित्र के चित्रकार का नाम है। फर्स्ट ऑप्शन है अबुल हसन, सेकेंड ऑप्शन है फारूक बेग, थर्ड ऑप्शन है मंसूर, फोर्थ ऑप्शन है दौलत।
बाज नामक चित्र के चित्रकार थे उस्ताद मंसूर, ठीक है, और ये जहांगीर कालीन चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक के काल में चौड़े हाशिए बनने लगे थे? फर्स्ट ऑप्शन है रतन सिंह, सेकेंड ऑप्शन है अर्जुन सिंह, थर्ड ऑप्शन है औरंगजेब, फोर्थ ऑप्शन है शाहजहां। यहाँ राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां। शाहजहां के काल में चौड़े हाशिए बनने लगे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा संसार चंद द्वारा किस शैली को संरक्षण मिला? फर्स्ट ऑप्शन है जैन शैली, सेकेंड ऑप्शन है राजस्थानी शैली, थर्ड ऑप्शन है पहाड़ी शैली, फोर्थ ऑप्शन है सिख शैली। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा पहाड़ी शैली, और पहाड़ी शैली की कांगड़ा शैली को महाराजा संसार चंद्र ने संरक्षण दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? फर्स्ट ऑप्शन है कुशन लाल, सेकेंड ऑप्शन है रामलाल, थर्ड ऑप्शन है श्यामलाल, फोर्थ ऑप्शन है पन्नालाल। तो इनमें से कांगड़ा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कुशन लाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहमासा चित्रण किस काल में अधिक हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है बौद्ध काल में, सेकेंड ऑप्शन है राजपूत काल में, थर्ड ऑप्शन है मुगल काल में, फोर्थ ऑप्शन है पूर्व मध्य काल में। बारहमासा का चित्रण राजपूत काल में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बसोली शैली में चित्रित गीत गोविंद के कलाकार कौन हैं? फर्स्ट ऑप्शन है देवीदास, सेकेंड ऑप्शन है रांझा, थर्ड ऑप्शन है मनोहर, फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि बसोली शैली में चित्रित गीत गोविंद के कलाकार कौन हैं? तो वो हैं मानकू। बसोली शैली में चित्रित गीत गोविंद के कलाकार मानकू हैं। 1730 ईस्वी में महिला कलाकार मानकू ने गीत गोविंद का चित्रण किया था और ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कला का स्वर्ण युग है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रागैतिहासिक युग, सेकेंड ऑप्शन है गुप्त युग, थर्ड ऑप्शन है मुगल युग, फोर्थ ऑप्शन है आधुनिक युग। भारतीय कला का स्वर्ण युग गुप्त युग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना कलम का विकास किन कला शैलियों के सम्मिश्रण से हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है यूरोपीय एवं बंगाल शैली, सेकेंड ऑप्शन है ईसाई एवं हिंदू शैली, थर्ड ऑप्शन है यूरोपीय एवं भारतीय शैली, फोर्थ ऑप्शन है पाल एवं मुगल शैली। पटना कलम का विकास यूरोपीय एवं भारतीय शैली के मिश्रण से हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाइजेंटाइन कला में छतों और दीवारों को किस विधि से अलंकृत किया गया? फर्स्ट ऑप्शन है मणिकुट्टिम, सेकेंड ऑप्शन है वॉस, थर्ड ऑप्शन है फ्रेस्को ब्यूनो, फोर्थ ऑप्शन है फ्रेस्को सेको। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मणिकुट्टिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस चित्रकार का नाम बताइए जो एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। फर्स्ट ऑप्शन है राफेल सेंजियो, सेकेंड ऑप्शन है कोरेजियो, थर्ड ऑप्शन है Andrea del Sarlo, fourth option है माइकल एंजिलो। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा माइकल एंजेलो। ठीक है, एंजेलो का टाइम पीरियड 1475 से 1564 ईस्वी है और इनका पूरा नाम माइकल एंजेलो ब्यूनारेत्ती है। इनका जन्म इटली के फ्लोरेंस के केप्रीज नामक स्थान पर हुआ था। इन्हें बरोक कला का जन्मदाता भी कहा जाता है और माइकल एंजेलो हाई रेनेसां के कलाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है जोत्तो, सेकेंड ऑप्शन है फ्रा एंजेलिको, थर्ड ऑप्शन है बोत्तिचेली, फोर्थ ऑप्शन है राफेल। तो यहाँ उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार हैं राफेल। उच्च पुनर्जागरण काल के तीन कलाकार बहुत महत्वपूर्ण हैं, वो हैं राफेल, माइकल एंजेलो और Leonardo da Vinci. Next question है, the Virgin of the Rocks के चित्रकार हैं। फर्स्ट ऑप्शन है माइकल एंजेलो, सेकेंड ऑप्शन है Leonardo da Vinci, second third option है राफेल, फोर्थ ऑप्शन है Fra Angelico. The Virgin of the Rocks के चित्रकार हैं Leonardo da Vinci. Next question है, गोथिक कला के किस चित्रकार ने इंद्रधनुषी रंगों में चित्रण किया? फर्स्ट ऑप्शन है जॉन प्यूसिल, सेकेंड ऑप्शन है master of Molins, third option है जेरार्ड डेविड, फोर्थ ऑप्शन है एंजर्स। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा master of Molins. Master of Molins ने इंद्रधनुषी रंगों में चित्रण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगीन कांच की खिड़कियां संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन है गोथिक कला से, सेकेंड ऑप्शन है बाइजेंटाइन कला से, थर्ड ऑप्शन है यूनानी कला से, फोर्थ ऑप्शन है मिस्र की कला से। रंगीन कांच की खिड़कियां संबंधित है गोथिक कला से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु चित्रों की परंपरा किस काल से आरंभ हुई? फर्स्ट ऑप्शन है प्राचीन काल से, सेकेंड ऑप्शन है आधुनिक काल से, थर्ड ऑप्शन है पूर्व मध्य काल प्राकृत से, फोर्थ ऑप्शन है प्रागैतिहासिक काल से। भारतीय लघु चित्रों की परंपरा पूर्व मध्यकाल प्राकृत से आरंभ हुई। मध्यकाल का समय 650 से 1550 ईस्वी है। मध्यकाल की कला को पोथियों की कला भी कहते हैं और मध्यकाल को दो भागों में बांटा गया है। पहला क्या है? पूर्व मध्यकाल, जिसका समय 650 से 1000 ईस्वी है, और दूसरा है उत्तर मध्यकाल, जिसका समय है 1000 से 1550 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व मध्यकालीन प्राकृत कला के फर्स्ट ऑप्शन है चित्रों में लय और गति का पूर्ण अभाव है, सेकेंड ऑप्शन है चित्र लय एवं गति पूर्ण है, थर्ड ऑप्शन है चित्रों में भावों का पूर्ण अभाव है, फोर्थ ऑप्शन है चित्र उच्च कोटि के हैं। यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, चित्रों में भावों का पूर्ण अभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटा शैली के उत्कृष्ट भित्ति चित्र देखने को मिलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है झाला जी की हवेली में, सेकेंड ऑप्शन है आचार्य की हवेली में, थर्ड ऑप्शन है सिटी पैलेस में, फोर्थ ऑप्शन है माधव निवास में। कोटा शैली के उत्कृष्ट भित्ति चित्र झाला जी की हवेली में देखने को मिलते हैं। ठीक है, कोटा शैली हाड़ौती की उपशैली है और इसकी स्थापना 1625 ईस्वी में माधो सिंह हाड़ा ने की थी। कोटा शैली शिकार दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा उमेश सिंह ने किस किस चित्र शैली को मौलिकता प्रदान की? फर्स्ट ऑप्शन है बूंदी शैली को, सेकेंड ऑप्शन है किशनगढ़ शैली को, थर्ड ऑप्शन है अलवर शैली को, फोर्थ ऑप्शन है कोटा शैली को। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा कोटा शैली को। राजा उमेश सिंह ने कोटा शैली को मौलिकता प्रदान करी थी। कोटा शैली का प्रमुख आश्रयदाता और कौन थे? राजा उमेश सिंह थे। इन्हीं के समय को कोटा शैली का स्वर्ण काल या चरमोत्कर्ष काल इन्हीं का समय रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूंदी शैली में चित्रित दूज का चांद देखते प्रेमी युगल पर किस चित्रकार का नाम अंकित है? फर्स्ट ऑप्शन है बदन सिंह, सेकेंड ऑप्शन है मोहन, थर्ड ऑप्शन है अमरचंद, फोर्थ ऑप्शन है भवानी दास।
दूज का चांद देखते प्रेमी युगल के चित्रकार जो है वो कौन है? वो मोहन है। और यह चित्र Prince of Wales museum Mumbai में सुरक्षित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूंदी चित्र शैली की रंग योजना है। फर्स्ट ऑप्शन है धूमिल, सेकेंड ऑप्शन है चटकोली, थर्ड ऑप्शन है हल्की रंग योजना, फोर्थ ऑप्शन है स्याही से रेखांकन। बूंदी शैली की रंग योजना कैसी है? चटकीली है। और बूंदी शैली हाड़ौती की उपशैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल शैली के चित्र होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है पोथियों में, सेकेंड ऑप्शन है दीवारों में, थर्ड ऑप्शन है कैनवस पर, फोर्थ ऑप्शन है बोर्ड पर। पाल शैली के चित्र पोथियों में होते थे, ठीक है, और इसे पोथी चित्रण शैली के रूप में भी जानते हैं। पाल शैली का समय 730 से ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी है, यानी कि 8 से 12वीं शती ईस्वी है। पाल शैली बौद्ध धर्म से संबंधित शैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1630 में चित्रित रसिक प्रिया के चितेरे थे। फर्स्ट ऑप्शन है साहबदीन, सेकेंड ऑप्शन है मनोहर, थर्ड ऑप्शन है जगन्नाथ, फोर्थ ऑप्शन है श्रृंगधर। तो यहाँ पर रसिक प्रिया के चित्रकार थे साहबदीन और साहबदीन मेवाड़ शैली के चित्रकार थे। रसिक प्रिया के 41 चित्र प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथ की पटरियों पर चित्रण किस शैली का है? फर्स्ट ऑप्शन है पाल शैली का, सेकंड ऑप्शन है अजंता शैली का, थर्ड ऑप्शन है जैन शैली का, फोर्थ ऑप्शन है अलवर शैली का। हाथ, हाथी दांत की पटरियों पर चित्रण अलवर शैली का है और जो हाथी दांत की पटरियों पर जो चित्रकार चित्रण करते थे उनका नाम है उदयराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशनगढ़ चित्रण किस राज्य से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, सेकेंड ऑप्शन है बिहार, थर्ड ऑप्शन है राजस्थान, फोर्थ ऑप्शन है जयपुर। यहाँ राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। इस क्लास में यूपी PGT Art 2005 के 40 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.